हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब लोग। तो आज है हमारी Politics की class number third. Last topic जो हमने डिस्कस किया था वो था हमारा भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। तो अब हमें स्टार्ट करना है टॉपिक नंबर फिफ्थ से। अपनी बुकों में आप खोल लीजिए इस टॉपिक को, भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ। तो हमारे संविधान में टोटल बारह अनुसूचियाँ हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पर मैं आपको ट्रिक बता दूंगा कि आपको कैसे याद रखना है कि किस अनुसूची के अंदर क्या दे रखा है। क्वेश्चन देखिए इस टाइप से बनता है कि जैसे पूछ लिया जाएगा वेतन के बारे में किस अनुसूची में दिया है, पहली अनुसूची, दूसरी, तीसरी या चौथी। तो इस टाइप से आपको इसको याद करते चलना है। तो देखिए पहले आते हैं आपकी प्रथम अनुसूची। प्रथम अनुसूची है तो इसमें हमारे देश के बारे में बता रखा है कि हमारे देश में टोटल कितने राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो हमारे देश में टोटल कितने राज्य हैं, अट्ठाईस राज्य है। ये लेटेस्ट एडिशन है, तब भी इसमें उनतीस राज्य लिखा हुआ है। टोटल अट्ठाईस राज्य है और केंद्र शासित प्रदेश की संख्या सात केंद्र शासित प्रदेश है हमारे देश में। इसके बाद आपको इस नोट को टिक करना है। सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन, जो उनसठवां संविधान संशोधन था उसके द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया। इससे पहले दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा नहीं दिया गया था। तो याद रखिएगा संविधान संशोधन कौन सा था, सिक्सटी नाइन। ऑप्शन आपको इस टाइप के मिलेंगे सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन, सेवेंटी, सिक्सटी सेवन। तो ऑप्शन भी कंफ्यूजिंग होते हैं एग्जाम में, इसलिए अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका दिया है दूसरी अनुसूची। तो देखिए दूसरी आप किस टाइप से लिखते हैं, दूसरी। तो इसके साइड में आप ट्रिक के लिए लिख लीजिएगा दूसरी से दुबे, दुबे, दू से क्या हो गया दूसरा, और बे से क्या हो गया वेतन, दुबे से हो गया वेतन। तो दूसरी अनुसूची में वेतन के बारे में दिया हुआ है, आपको बस इतना याद रखना है दुबे। तो दूसरी अनुसूची में वेतन के बारे में आप इसे टिक कर लीजिएगा। राज व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों के प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख इसमें किया गया है। इस ट्रिक को आप इसके साइड में बॉक्स बना के लिख लीजिएगा। दुबे से आपको हमेशा याद आ जाएगा कि दू से दूसरा है और वे से वेतन है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारी तीसरी अनुसूची, ठीक है। तीसरी अनुसूची से आपको करना है, तीसरा लिखिए, और तीसरा से जो सा है उससे आपको याद आना चाहिए शपथ, ठीक है। ती से हो गया तीसरा, ये पूरा तीसरा लिखा ही हुआ है, और जो बीच में सा है इससे याद आना चाहिए आपको शपथ। तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में बता रखा है कि जितने भी पदाधिकारी होते हैं हमारे भारत में, उनको शपथ किस हिसाब से दिलाई जाती है, वो सब प्रावधान तीसरी अनुसूची में क्या हुआ है, साइड में आप लिख लीजिएगा तीसरा और सा से क्या बन रहा है शपथ, ठीक है। विभिन्न पदाधिकारियों को के द्वारा पद ग्रहण करने के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है इसके अंदर, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए आपकी है चौथी अनुसूची। चौथी अनुसूची को याद करने का आपका तरीका है चोरी चोरा। तो चोरी चोरा जो हत्याकांड हुआ था उसे याद कीजिए, चोरी चोरा। चो से हो गया आपका चौथी अनुसूची और रा से हो गया आपका राज्यसभा। तो राज्यसभा में सीटों का वितरण जो होता है वो किस हिसाब से होगा, किस राज्य को कितनी सीटें मिलेंगी या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश को कितनी सीटें मिलेंगी राज्यसभा में, ये सब बता रखा है आपका चौथी अनुसूची में। यही लिखा है देखिए, विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का वितरण कैसे होगा, ये सब बताया चौथी अनुसूची में, ठीक है। चोरी चोरा इसकी ट्रिक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपकी पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची। इन दोनों अनुसूचियों को आपको एक साथ लेते हुए चलना है। पांचवी और छठी देखिए, इन दोनों में अनुसूचित क्षेत्र हैं, जो पिछड़े हुए इलाके हैं और जिसमें अनुसूचित जनजाति, जनजाति वाले जो लोग रहते हैं जहाँ पे, उन दोनों, उन राज्यों का शासन कैसे चलेगा, उन राज्यों पे प्रशासन और नियंत्रण कैसे स्थापित होगा, उन सब के बारे में इन दोनों अनुसूचियों में बता रखा है। छठी अनुसूची आप मान लीजिए पांचवी अनुसूची को थोड़ा ज़्यादा बड़े तरीके से डिफाइन कर दिया गया, वही आपका छठी अनुसूची में दिया हुआ है। छठी अनुसूची में ऐसे इलाकों के नाम बता रखे हैं जहां पर पांचवी अनुसूची वाले जो विषय हैं वो सब काम करेंगे, ठीक है। जैसे देखिए असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान। तो मतलब जो ये राज्य हैं, इन राज्यों में जनजाति क्षेत्र हैं, जनजाति आप समझते होंगे जो जंगलों में जनजाति रहती हैं, जो काफ़ी प्रोटेक्शन करने की उनको ज़रूरत है, उनके क्षेत्रों में प्रशासन कैसे चलाया जाएगा, ये छठी अनुसूची में बता रखा है। देखिए इसको भी याद करने की ट्रिक है, ये राज्य आपसे पूछे जाते हैं, आपसे क्वेश्चन में होगा कि असम राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के लिए प्रशासन किस अनुसूची के अंतर्गत दिया हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए छठी अनुसूची में दिया हुआ है। तो राज्यों के नाम याद करने के लिए आपके लिए ट्रिक है यहाँ पे अमित्र मेघा, यहाँ पर लिखी भी हुई है अमित्र मेघा, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे अमित्र मेघा। आ से देखिए क्या आया आपका, पहला राज्य जो छठी अनुसूची में है वो है असम। दूसरा देखिए मी, मी से हो गया आपका मिजोरम। दो तीन बार आप पढ़ेंगे तो आपको इजीली याद हो जाएगा मिजोरम। फिर त्रा, त्रा से हो गया आपका त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद लास्ट आता है आपका मेघा, मेघा से आपको सभी को पता हो गया होगा मेघालय। तो ये चार राज्य हैं, इनके में, इन राज्यों में जो भी जनजाति क्षेत्र हैं उनके लिए प्रशासन कैसे चलाया जाएगा ये बता रखा है आप हमारी छठी अनुसूची में। और पांचवी अनुसूची में ऐसा कोई भी इलाका जहाँ पे अनुसूचित क्षेत्र हैं, अनुसूचित जनजाति रहती है, वहां का प्रशासन कैसे चलाया जाएगा ये पांचवी अनुसूची में बता रखा है। तो दोनों अनुसूचियों को जोड़ के पढ़ना है, पांचवी को ही थोड़ा ज्यादा डिफाइन करके बता रखा है छठी अनुसूची में। और अमित्र मेघा याद रखिएगा, पूछा जाता है कि इन राज्यों में प्रशासन किस अनुसूची के अंतर्गत चलाया जाता है, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट है आपकी सातवीं अनुसूची। सातवीं अनुसूची को याद करने के लिए आपको सातवीं देखिए, सात से क्या होता है सातवीं अनुसूची, और सात से आपका आ जाएगा सूची। हमारे संविधान में तीन प्रकार की सूचियों का वर्णन किया गया है। सूचियां क्या है देखिए, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। सूचियों के अंतर्गत जितने भी विषय होते हैं उन पर कानून बनाने का अधिकार किसको है, इस बात के लिए सूचियां बनाई गई हैं। समझ लीजिए अगर मोटा मोटा तो केंद्र सूची जो है, मतलब कह सकते हैं संघ सूची, संघ सूची के अंतर्गत जितने भी विषय हैं, जितने भी सब्जेक्ट हैं, उन सब पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार को है, संसद को है। दूसरा हमारा आता है राज्य सूची। राज्य सूची के अंतर्गत जितने भी सब्जेक्ट हैं, एरिया है, उन सब के ऊपर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकारों को है। तीसरा हमारा आता है समवर्ती सूची। समवर्ती का मतलब क्या है, दोनों लोग समवर्ती। समवर्ती सूची के अंतर्गत जितने भी विषय हैं उन पर चाहे तो राज्य सरकार कानून बना सकती है और चाहे तो केंद्र शासन, केंद्र सरकार जो है, सदन जो हमारा, वो भी इस पर कानून बना सकता है। लेकिन यहाँ से आप इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, समवर्ती सूची का जो कोई विषय है, मान लीजिए कोई एक एरिया है, उस पर पहले तो राज्य सरकार ने कानून बनाया और उसके बाद उसी पर केंद्र सरकार ने भी कानून बना दिया। तो जो कानून जिसका इंपॉर्टेंट होगा वो इंपॉर्टेंट हो जाएगा केंद्र सरकार का। केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही अंतिम माना जाएगा या प्राथमिक माना जाएगा, इसी के बेसिस पे सब कुछ चलेगा। राज्य सरकार का कानून उसके नीचे आ जाएगा, ठीक है।
तो समवर्ती सूची के अंतर्गत क्या होता है आप समझ गए होंगे। देखिए एक बार आपको पढ़ भी लेना है कि कौन कौन से विषय संघ सूची में आते हैं, कौन से विषय राज्य सूची में और कौन से समवर्ती सूची में। इस टाइप से क्वेश्चन बनता है कि आपको बोल देंगे कि वन बताइए, जो वन है या फिर जो वन्य जीव है, ये इन लोगों के बारे में कानून बनाने का अधिकार किसको है? संघ सूची के अंतर्गत कानून बनता है इसके तहत, राज्य सूची में या समवर्ती सूची में? तो आपको पता होना चाहिए कौन सा विषय किस सूची के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसमें से देखिए ये एक बार आप पढ़ लीजिएगा, जो बड़े बड़े होते हैं जैसे रक्षा करना, विदेशी मामले, युद्ध और शांति, ये सारे तो संघ सूची के अंतर्गत है, केंद्र सरकार के अंदर आते हैं। इसमें से भी इंपॉर्टेंट नाम है आपको याद रखने, डाक तथा तार, मुद्रा बैंकिंग, ये दो इंपॉर्टेंट है, बनता है क्वेश्चन की इन पर कानून बनाने का अधिकार किसको है। नेक्स्ट आपका राज्य सूची, एक बार पढ़ आप सारे लीजिएगा, विदेशी मामले, युद्ध शांति, परमाणु शक्ति, पढ़ लीजिएगा एक बार। राज्य सूची के अंतर्गत जो इंपॉर्टेंट है वो है देखिए आपका शांति और व्यवस्था, पुलिस, पुलिस पे टिक कीजिएगा, स्थानीय शासन, ठीक है, जैसे नगर नगर निगम होता है, पंचायत होती है, वो स्थानीय शासन है, इसके ऊपर सर कानून बनाने का अधिकार राज्य सूची में है। कृषि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कृषि के अंतर्गत कानून बनाने का अधिकार किसको है? राज्यों के अंदर होने वाला व्यापार, जन स्वास्थ्य। तो ये तीन इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा, जन स्वास्थ्य, शांति और व्यवस्था कीजिएगा, पुलिस और स्थानीय शासन और कृषि, इन पर बनाने का अधिकार कानून सिर्फ राज्य को है। नेक्स्ट आपका समवर्ती सूची, इसके जो विषय हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आपका कानून एवं प्रक्रिया, इन पर कानून बनाने का अधिकार दोनों को है, राज्य और केंद्र दोनों को। नेक्स्ट आपका विवाह तथा तलाक, शिक्षा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आर्थिक नियोजन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट श्रमिक संघ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके दो नाम समवर्ती सूची में, श्रमिक संघ और वन, आपके नीचे दिए हुए श्रमिक संघ और वन। वन तथा वन्य जीवों के बारे में कानून बनता है, या जो मजदूर संगठन है इनके बारे में जो भी कानून बनता है, इसके बारे में कानून बनाने का अधिकार किस किसको है? समवर्ती सूची के अंतर्गत केंद्र और राज्य दोनों को इसका अधिकार है। और ठीक है, लास्ट पॉइंट जो मैंने आपको पहले बताया था कि समवर्ती सूची में जो कानून बनता है उसमें प्राथमिकता मिलती है संसद द्वारा बनाए गए कानून को, केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए कानून को, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी आठवीं अनुसूची। तो इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, आपको याद रखना है आठवीं अनुसूची में भारतीय संविधान में जो भाषाएँ जुड़ी हुई हैं, जिन भाषाओं को हमारे संविधान ने मान्यता दी है, उनके बारे में बता रखा है। तो याद रखिएगा, जब संविधान बना था तो मूल रूप से इसमें सिर्फ चौदह भाषाएँ जोड़ी गई थी, लेकिन समय के साथ साथ इसमें परिवर्तन लाए गए और अब टोटल बाईस भाषाओं को भारतीय संविधान ने मान्यता दी है। तो याद रखिएगा, शुरुआत में चौदह भाषाएँ थी, लेकिन अब बाईस भाषाओं को भारतीय संविधान के द्वारा मान्यता दे दी गई है। आठवीं अनुसूची के अंतर्गत भाषा के बारे में बता रखा है। यहाँ पर आप दो तीन भाषाओं के नाम याद रखिएगा, जैसे बोडो, बोडो, मैथिली, कोंकणी, डोगरी, संथाली, ये थोड़ी नई भाषाएँ जुड़ी हैं, तो इन तीन भाषाओं का नाम तो याद, इन तीन भाषाओं का नाम याद रखिएगा, क्योंकि पूछा जाता है कि बोडो भाषा हमारे संविधान की हिस्सा है या नहीं है, इस टाइप से क्वेश्चन बनता है। बोडो आप याद भी रखिएगा, नई जुड़ी है एक, असम स्टेट में बोली जाती है, बोडो जनजाति का आपने नाम सुना होगा, उस जनजाति की ये भाषा है बोडो, ठीक है।
तो आठवीं अनुसूची आपको पता चल गई। नेक्स्ट है आपकी नवी अनुसूची। तो एक पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, जब हमारा संविधान बना था स्टार्ट में 1950 में, तब सिर्फ हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? सिर्फ आठ अनुसूचियां थी। लेकिन समय समय के साथ संविधान संशोधन करके अब हमारे संविधान में टोटल बारह अनुसूचियां हो चुकी है। तो चार अनुसूचियां अभी जुड़ी हैं, ठीक है। इस हिसाब से क्वेश्चन आता है कि मूल रूप से हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियां थी, तो टोटल आठ अनुसूचियां थी, लेकिन अब बारह अनुसूचियां हो चुकी हैं। तो नौवीं अनुसूची के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए नौवीं अनुसूची हमारी प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा हमारे संविधान में जोड़ी गई थी। इसे आप याद रखिएगा कौन सा संविधान संशोधन था और कब हुआ था। नौवीं अनुसूची से नौवीं से आप क्या याद रख सकते हैं, नौवीं, नौ से नौवीं और नौ से नौ मना किया हुआ है कि इन विषयों पर इसके अंतर्गत जो भी विषय हैं उसको हम न्यायालय में जाकर चुनौती नहीं दे सकते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग नहीं कर सकते हैं। तो पढ़िए आप इसको एक बार। इस अनुसूची में सम्मिलित विषयों पर, यहाँ से आप टिक करिएगा, सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो अगर संसद ऐसा पारित कर देती है कि किसी विषय को नौवीं अनुसूची में जोड़ देती है, तो उस विषय पर अगर आप चाहें कि न्यायालय में उसके खिलाफ विचार करवाना हो, उसको चुनौती देनी हो, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। उस कानून को हम न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते हैं। तो याद रखिएगा नौवीं अनुसूची में ऐसे कानून हैं जिनके खिलाफ आप न्यायालय में नहीं जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची हमारी फिफ्टी टू, बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी। टिक कर लीजिएगा, पूछा जाता है कि दसवीं अनुसूची कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई या फिर किस वर्ष में जोड़ी गई, ठीक है। तो दसवीं से दस से दसवीं होता है और दस से आपका क्या आता है, दल बदल। तो दल बदल के रिलेटेड कानून दसवीं अनुसूची हमारे दिए हुए हैं। दल बदल आप समझते हैं ना, कोई बंदा मतलब कोई इंसान अभी किसी पार्टी में, मान लीजिए भाजपा में है, वो अब दूसरी पार्टी में जाना चाहता है, तो उसके रिलेटेड कुछ उसके दायित्व होते हैं, उसके ऊपर भी कुछ रूल्स रेगुलेशन लागू होते हैं। तो उसके ऊपर जो भी रूल रेगुलेशन है दल बदल से रिलेटेड, वो सब हमारे दसवीं अनुसूची के अंतर्गत दे रखे हैं, ठीक है। तो ये था दसवीं अनुसूची। तो देखिए नेक्स्ट है आपकी ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची। ये दोनों अनुसूचियां सबसे एंड में संविधान में ऐड हुई थी और एक ही साल में ये दोनों अनुसूचियां ऐड हुई थी। तो देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन 73 नंबर का जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था 1993 में ग्यारहवीं अनुसूची ऐड हुई और उसी का जस्ट दूसरा संविधान संशोधन चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा हमारी बारहवीं अनुसूची संविधान में ऐड हुई थी। इन दोनों का काम है स्थानीय स्वशासन के बारे में बताना। स्थानीय स्वशासन मतलब आप समझ सकते हैं जो पंचायत होती है या फिर नगर पंचायत, नगर निगम, ये सारे स्थानीय स्वशासन के एग्जाम्पल हैं। तो ग्यारहवीं अनुसूची में हमारे ग्रामों में, गाँवों में जो स्थानीय स्वशासन है, पंचायत राज है, इसके बारे में बता रखा है और उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं ग्राम पंचायत को कानून बनाने के लिए, कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं ग्राम पंचायत को, यही पूछा जाता है।
तो ग्यारहवीं अनुसूची कब ऐड हुई ये याद रखिएगा। इसके अंतर्गत है क्या, पंचायती राजों के बारे में लिखा हुआ है और इसके अंतर्गत पंचायती राज को कार्य करने के लिए 29 विषय प्रदान किए गए हैं, इसे भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका बारहवीं अनुसूची कब ऐड हुई, इसे आप याद रखिएगा। इसके साथ साथ इसके अंतर अंतर्गत इसके आता क्या है, इसके अंतर्गत भी स्थानीय स्वशासन आता है, लेकिन शहरी क्षेत्रों का स्थानीय स्वशासन जैसे नगर पंचायत, नगर निगम, ये सब इसके अंतर्गत आता है। और इसके अंतर्गत इन संस्थाओं को कार्य करने के लिए 18 विषय प्रदान किए गए हैं, ये याद रखिएगा। तो दोनों अनुसूचियां सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा अच्छे से। और जो भी अनुसूचियां ऐड हुई है नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, ये किस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान का हिस्सा बनी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे हमारा एंड होता है अनुसूचियों का पार्ट। नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। अगर आप ऑनलाइन कोचिंग लेने के लिए प्लान कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इंडिया के बेस्ट टीचर मिल जाएंगे। एनडीए के लिए आपका Commando 2.0 बैच स्टार्ट हो रहा है 24 नवंबर से, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। अभी आपका प्राइस डाउन चल रहा है तो अभी आप इसमें सब्सक्राइब करते हैं तो आपको स्पेशल बेनिफिट्स मिल जाएंगे। ऐसे ही आपके एनडीए के लिए स्पेशल ऑफर्स हैं, आप इनका फायदा उठा सकते हैं। नेवी के लिए आपका स्पेशल बैच चल रहा है जहाँ पर आपके काफ़ी फेमस और अच्छा पढ़ाने वाले टीचर्स मिल जाएंगे। 17 नवंबर से 15 जनवरी तक ये कोर्स चलेगा आपका। वायु एयरफोर्स वाई ग्रुप के लिए आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर एनडीए सब्सक्रिप्शन की जो फीस है वो लिखी हुई है और यहाँ पे air force navy coast guard के सब्सक्रिप्शन की जो फीस है वो है। काफ़ी नॉमिनल फी में आपको बढ़िया कंटेंट मिल जाएगा और जो काफ़ी प्रोफेशनल टीचर है, जो काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं इनसे, ठीक है। तो आप फीस देख सकते हैं, काफ़ी नॉमिनल फी है और इस फीस में भी आपको एडिशनल 10% discount मिल जाएगा अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हैं gyani10, ठीक है, कैपिटल में है gyani10, अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल बेनिफिट मिल जाएगा। तो अगर आप इसको सब्सक्राइब करने का प्लान कर रहे हैं तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे बात कर सकते हैं, जो एडिशनल बेनिफिट्स आपको मैं दिलवा सकता हूँ वो भी मैं आपको दिलवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका देसी रियासतों का भारत में विलय। तो पहले भारत के अंतर्गत काफ़ी सारी देसी रियासतें थीं, उन सबका विलय करके भारत को राज्यों का संघ बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने तथा वीपी मेनन ने। इन दोनों ने सभी देसी रियासतों को इकट्ठा करके भारतीय संघ का अंग बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का नाम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि रियासती मंत्रालय के मुखिया कौन थे, इस टाइप से क्वेश्चन बन सकता है, या फिर पूछ सकते हैं कि देसी रियासतों का भारत में विलय किसने कराया, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कराया, नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे आपका संघ और उसका राज्य क्षेत्र, ठीक है। तो यहाँ पे आप प्रथम अनुसूची याद रखिए, प्रथम अनुच्छेद। तो पहला अनुच्छेद बताता है कि भारत क्या है, राज्यों का संघ है, ये आप याद रखिएगा। कई बार क्वेश्चन बनता है कि राज्यों का संघ भारत को किस अनुच्छेद के अंतर्गत बताया है, तो अनुच्छेद नंबर 1। दूसरा अनुच्छेद बताता है, आप सिंपल पढ़ लीजिए इन दोनों अनुच्छेदों को। दूसरा अनुच्छेद बताता है कि संघ में नए राज्य का प्रवेश या उसकी स्थापना की शक्ति प्रदान करता है, ठीक है।
मतलब कोई राज्य मान लीजिए अभी बाहर है, मान लीजिए पाकिस्तान में कोई क्षेत्र है, उस पर हम कब्जा करके एक नया राज्य बना लेते हैं, तो उसका जो प्रावधान है वो अनुच्छेद दो के अंतर्गत आएगा, ठीक है। अनुच्छेद दो और तीन में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि इसके अंतर्गत बोल रखा है नए राज्यों का निर्माण उन वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन संसद द्वारा किया जाता है। आप सोचेंगे नए राज्यों का निर्माण यहाँ पर भी लिखा हुआ है और यहाँ पर भी नए राज्य का प्रवेश लिखा है, तो यहाँ पर जो नए राज्यों का निर्माण है इसका मतलब है कि अपने ही जो हमारा भूखंड है उसी में से दो राज्य बनाना। जैसे आपने पहले देखा था कि आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना राज्य बन गया, तो बताइए कि हमने कहीं पे ज़मीन ली क्या एक्स्ट्रा? ज़मीन तो हमारी जितनी थी उतनी रही, बस हमने इसी आंध्र प्रदेश के दो टुकड़े कर दिए और तेलंगाना और आंध्र प्रदेश बन गए। तो ये जो दो नया राज्य बनाए ये आता है अनुच्छेद तीन के अंतर्गत। लेकिन मान लीजिए कोई नया भूखंड, कोई नई ज़मीन हमारे देश में ऐड होती है और नया राज्य बनता है, तो वो हमारा आता है अनुच्छेद दो के अंतर्गत, ठीक है। आप समझ गए होंगे, जो ज़मीन हम पे है उसी पे नया राज्य बनाना अनुच्छेद तीन पे आता है, कोई नई ज़मीन हमारे देश में जुड़ती है तो वो अनुच्छेद दो में आता है। और जो नामों में परिवर्तन किया जाता है राज्यों के नामों में परिवर्तन वगैरह, ये सब भी आपका अनुच्छेद तीन के अंतर्गत किया जाता है। याद रखिएगा अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन का डिफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भारतीय संविधान के भाग। तो भारतीय संविधान में टोटल बाईस भाग हैं और किस भाग में क्या दिया हुआ है इस टाइप से भी क्वेश्चन बनता है। पूछा जाता है कि मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के किस भाग में है, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, तो इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक बार आप इसे देख लीजिए, क्योंकि जब हम आगे पढ़ेंगे टॉपिक वाइज मौलिक अधिकार को, नीति निर्देशक तत्व को, तो वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा अच्छे से, तो वहाँ से भी आपको याद हो जाएगा। बस आप जब दोबारा पढ़े तो जब भी आप बुक उठाएं तो एक बार इनको पढ़ते हुए चले कि कौन से भाग में क्या है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट भाग है उन्हें देख लीजिए। जैसे पहले भाग में लिखा है संघ और उसका राज्य क्षेत्र, दूसरे में नागरिकता के बारे में बता रखा है, तीसरे में मौलिक अधिकार के बारे में बता रखा है, चौथा हमारा नीति निर्देशक सिद्धांत डीपीएसपी, ठीक है। चार का भाग, चार का का भाग जो है उसमें मूल कर्तव्य है, भाग पाँच में राज्य, भाग छः में, भाग पाँच में संघ, भाग छः में राज्य, भाग आठ में संघ राज्य क्षेत्र, आप कह सकते हैं यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश है। भाग नौ इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पंचायतें आती है इसके अंतर्गत। संघ और राज्यों के बीच संबंध, देखिए एक तेरी शक्ति एक मेरी शक्ति, दोनों को एक एक शक्ति दे दी गई, तो संघ और राज्यों के बीच संबंध किसमें आ रखा है, अनुच्छेद भाग ग्यारह के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भाग चौदह, यूपीएससी जो आता है हमारा, यूपीएससी जो है हमारा, उसके बारे में भाग चौदह में बता रखा है। नेक्स्ट आपका भाग पंद्रह, भाग पंद्रह में इलेक्शन के बारे में बता रखा है। तो जो भी मैं सर्कल कर रहा हूँ उसे आप मार्क कर लीजिएगा अपनी बुक में, और जब भी आप बुक को पढ़ें तो एक बार शुरुआत में आप सब पढ़ लीजिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट भाग है और उसके अंतर्गत क्या दिया हुआ है। और जब आप पढ़ेंगे, जैसे मौलिक अधिकार को पढ़ेंगे, वहाँ पर भी लिखा हुआ कि भाग चार में मौलिक अधिकार दिया हुआ है, तो जब वहाँ पर ही पढ़ेंगे तो रिवीजन हो जाएगी और जल्दी याद हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ईजी क्वेश्चन होता है, ये आपको नहीं छोड़ना होता है, तो ये टिक कर लीजिएगा, ठीक है।
हमने लास्ट देखा था क्या, निर्वाचन भाग पंद्रह में, इसके बाद भाग सत्रह राजभाषा, भाषाओं के बारे में दिया हुआ है। भाग अठारह में आपात उपबंध, आपातकाल जो लगाया जाता है वो भाग अठारह में है। इसके बाद इंपॉर्टेंट आपका भाग बीस, संविधान में संशोधन किस प्रकार से होता है वो भाग बीस के अंतर्गत बता रखा है। तो ये थे कुछ आठ दस इंपॉर्टेंट, उनको टिक कर लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। टॉपिक नंबर एट था आपका राज्यों का पुनर्गठन। तो भारत में राज्यों का गठन किस हिसाब से हुआ था? जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय राज्यों का गठन प्रशासन चलाने के हिसाब से हुआ था। प्रशासन चलाने में कैसे आसानी रहेगी, कैसे कुशलता रहेगी, उस हिसाब से राज्यों का गठन किया गया था। लेकिन भारत में फिर आंदोलन हुए, उन आंदोलनों को देखते हुए भारत में फिर भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया। तो भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस प्रकार हुआ उसे अब देखते हैं। नेक्स्ट पेज पे आप देखेंगे रामलल्लू की मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री नेहरू ने तेलुगु भाषियों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश के गठन की घोषणा कर दी। तो रामलल्लू एक व्यक्ति थे जिन्होंने आंध्र प्रदेश के भाषाई आधार पर गठन करने के लिए आंदोलन किया था और जो आंदोलन के दौरान इनकी मृत्यु हो जाने के बाद इन्होंने खाना ना खाने का आंदोलन किया था, उसमें इनकी मृत्यु हो गई और इनकी मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री मोदी जी ने तेलुगु भाषा के लोगों के लिए अलग राज्य बनाया और ये पहला राज्य था जिसका गठन भाषा के आधार पर हुआ था। तो याद रखिएगा, पहला राज्य जिसका गठन भा, भाषा के आधार पर हुआ वो कौन सा था? आंध्र प्रदेश। और किस वर्ष में हुआ? उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। जब आंध्र प्रदेश का गठन भाषा के आधार पर हुआ उस समय क्या करा, नेहरू जी ने एक आयोग बनाया जिसका काम था कि जब आंध्र प्रदेश को बनाया भाषा के आधार पर तो जितने बाकी राज्य हैं उन सबका गठन भी अब भाषा के आधार पर किया जाए। ये काम था इस आयोग का। तो आयोग बनाया गया राज्य पुनर्गठन आयोग। फिर से राज्यों को गठन करना है और इस बार गठन किस हिसाब से होगा? भाषा के आधार पर। यह आयोग किस वर्ष में आया? उन्नीस सौ तिरपन में यह आयोग आया था। ठीक है, जिस वर्ष में आंध्र प्रदेश बना उस वर्ष में यह आयोग आया। इसका काम था बाकी सभी राज्यों का गठन भी भाषा के आधार पर करना। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में दी और इसके तहत एक अधिनियम आया जिसका नाम था राज्य पुनर्गठन अधिनियम। इसके तहत जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में बाकी जितने राज्य हैं उनका गठन भी भाषा के आधार पर किया गया और भारत में उस टाइम चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए। याद रखिएगा, राज्य पुनर्गठन अधिनियम की राज्य पुनर्गठन आयोग कब आया? उन्नीस सौ तिरपन में। यह अधिनियम कब आया? उन्नीस सौ छप्पन में। और इसके तहत कितने राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश भारत में बनाए गए? चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश भारत में बनाए गए। और पहला राज्य जो स्थापित हुआ था वो था आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट आप यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आप यहाँ पे देखिएगा, ये आप एक तो डेट याद कर लीजिए आंध्र प्रदेश की, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित हुआ था। नेक्स्ट आपको डेट याद रखनी है गोवा की, तीस मई उन्नीस सौ सतासी को ये स्थापित हुआ था। और तेलंगाना जो कि उनतीसवां राज्य है, दो जून दो हज़ार चौदह। तो बस ये तीन राज्य आप याद रखिएगा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, गोवा। गोवा के बारे में भी इंपॉर्टेंट ये है कि गोवा आज़ाद कब हुआ था, जो कि आपको नीचे मिल जाएगा।
यहाँ पे लिखा होगा, आप ढूंढेंगे तो गोवा गोवा, भारत सरकार, हाँ, पुर्तगालियों के विरुद्ध कार्रवाई की 18 दिसंबर 1961 को भारत सरकार ने गोवा दमन दीव की मुक्ति के लिए पुर्तगालियों के विरुद्ध कार्रवाई की थी। तो 18 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ था और भारत में शामिल हुआ था। ये डेट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रख लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका पुनर्गठन कब हुआ? 1987 में, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आज़ाद कब हुआ था। तो गोवा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना गठन कब हुआ, ये तीन आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट है आपका पॉइंट नंबर नाइन्थ, भारतीय नागरिकता। तो भारतीय संविधान भाग दो में भारतीय नागरिकता के बारे में बता रखा है। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह भारतीय नागरिकता से रिलेटेड है। और भारत में नागरिकता का प्रावधान हमने किस देश से लिया है? ब्रिटेन सरकार से, ठीक है, ब्रिटिश सरकार से हमने भारतीय नागरिकता का प्रावधान हमारे देश में लिया है। हमारे देश में कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता। जैसी ब्रिटेन में वैसी हमारे देश में सिर्फ एक नागरिकता हमारे देश वालों को मिलती है। जैसे यूएसए में दोहरी नागरिकता चलती है, केंद्र की अलग नागरिकता और राज्यों की अलग नागरिकता, ठीक है, वहाँ पे दोहरी नागरिकता है। नेक्स्ट आपको ध्यान देना है, भारत में नागरिकता किसके तहत मिलती है? भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 ईस्वी के तहत भारत में नागरिकता दी जाती है। और नागरिकता देने का कार्य कौन करता है? गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री द्वारा भारत में नागरिकता प्रदान की जाती है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, गृह मंत्रालय, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ध्यान देना है किस किस आधार पर भारत में नागरिकता मिलती है। ऐसे आपको मोटा मोटा पता होना चाहिए इसके बारे में, कोई डीप में क्वेश्चन नहीं आता। जैसे आपको कभी कभी चार ऑप्शन मिल जाएंगे और ऑप्शन बताना होगा आपको जिस आधार से भारत में नागरिकता नहीं मिलती है। तो आपको बस पता होना चाहिए बेसिक, इतना रटने की जरूरत नहीं है आपको। जैसे पहला पता होना चाहिए जन्म के आधार पर। एक बात है कि जब जन्म लिया अपने यहाँ पर इंडिया में तो आपको अपने आप नागरिकता मिल जाएगी। दूसरा है वंश परंपरा, मतलब आपके माता पिता में से कोई अगर भारत का नागरिक है तो आपको भी अपने आप भारत की नागरिकता प्रदान की जाएगी। तो दूसरा ये पॉइंट था। तीसरा है आपका देशीयकरण द्वारा नागरिकता। तो अगर आप इस देश में रहने लग जाते हैं हमेशा के लिए आके, देशीयकरण हो जाता है आपका, मतलब देश चेंज कर लिया आपने, अब इस देश को अपना लिया है, तो देशीयकरण द्वारा आपको भारत की नागरिकता मिल सकती है। फोर्थ पॉइंट है पंजीकरण द्वारा नागरिकता। आप यहाँ पर पंजीकरण करवा लेते हैं, जो वोटर आईडी है, आधार कार्ड है, ये सब आप यहाँ का बनवा लेते हैं, पंजीकरण अपना करवा लेते हैं, तो आपको पंजीकरण द्वारा भारत की नागरिकता दी जा सकती है, ठीक है। कुछ गहराई में नहीं पढ़ना है आपको, बस बेसिक सेंस क्या है वो आप समझते हो चलें। नेक्स्ट है आपका भूमि विस्तार द्वारा। अगर भारत सरकार किसी जगह पर कब्जा करती है और उसको अपने अंदर अपना हिस्सा बना लेती है, तो वहाँ के जो भी लोग होंगे वो सब भी भारत का हिस्सा बन जाएंगे। जैसे आप देखा था हमने गोवा, गोवा पहले अलग था, गोवा को जब हमने अपने अंदर जोड़ लिया, अपने देश में जोड़ लिया, तो वहाँ के नागरिक जो थे उस गोवा के पहले, वो सब अपने आप ही भारत के नागरिक बन गए। तो भूमि विस्तार द्वारा भारत की नागरिकता मिल जाती है। तो ये चार तरीके थे। नेक्स्ट है आपका भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986। इसके तहत जो 1955 का कानून है नागरिकता देने का, उसमें कुछ संशोधन किए गए, कुछ सुधार किए गए। इसके तहत कुछ शर्तें लगाई गई नागरिकता देने के लिए। इसमें से आप दो चीज़ें आप याद रखिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे ये। पहला आप याद रखिए, पंजीकरण के द्वारा जो नागरिकता दी जाती थी उसमें अब बदलाव आया कि अब छः माह तक रहकर पहले आप पंजीकरण के द्वारा नागरिकता प्राप्त कर सकते थे, लेकिन अब भारत में आपको कम से कम पाँच साल तक रहना पड़ेगा, तब जाके आपको पंजीकरण के आधार पर भारत की नागरिकता मिलेगी, ठीक है। पहला ये बदलाव हुआ। दूसरा बदलाव देखिए, दूसरा बदलाव था देशीयकरण द्वारा अगर आपको भारत की नागरिकता चाहिए तो आपको अब भारत में कम से कम 10 सालों तक रहना होगा, जबकि पहले था कि आप सिर्फ पाँच साल तक भारत में रहें और देशीयकरण के आधार पर आपको नागरिकता भारत की मिल जाती थी। तो ये दो पॉइंट आप चाहे तो याद रख सकते हैं, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बस संशोधन कब हुआ था? 1986 में भारतीय नागरिकता में संशोधन लाया गया, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है। वैसे नागरिकता किस हिसाब से मिलती है? 1955 के माध्यम से मिलती है, और कौन देता है? गृह मंत्रालय भारतीय नागरिकता प्रदान करता है। ये पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। और बस आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि किस किस हिसाब से हम भारतीय नागरिकता ले सकते हैं, कितने कितने साल होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे थोड़ा आप इसको समझ लीजिए, बस ऊपर ऊपर समझना है, इसको याद नहीं करना है। भारतीय नागरिकता का अंत कैसे होता है? तो कोई नागरिक अगर त्याग कर दे हमारे देश की नागरिकता का कि हमें चाहिए नहीं, तो आप छोड़ सकते हैं चाहे तो भारतीय नागरिकता को। दूसरा है, अगर आप कोई और देश की जाकर नागरिकता ले लेते हैं, यूएसए, फ्रांस, कहीं की भी नागरिकता आप ले लेते हैं, तो आपके देश की जो हमारे देश की नागरिकता है वो अपने आप ही खत्म हो जाएगी आपकी, ठीक है। तीसरा है, अगर सरकार किसी नागरिक की नागरिकता को छीन लेती है तो नागरिकता आपकी खत्म हो सकती है। तो ये तीन पॉइंट है, बस आप समझ लीजिए। एक तो सरकार छीन ले तो आपकी नागरिकता खत्म हो सकती है, दूसरा आप खुद छोड़ना चाहे तो खत्म हो जाएगी, और तीसरा अगर आप किसी और देश की नागरिकता ले ले तो आपकी नागरिकता खत्म हो जाएगी। तो ये तीन आधार हैं जिनके द्वारा आपकी भारत की नागरिकता समाप्त की जा सकती है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास के लिए इतना ही है, बस आज इतना पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे मौलिक अधिकार से कि मौलिक अधिकार में कौन कौन से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है जिन पे आपको ध्यान देना है। बाकी सब जो भी मेरे नोट्स हैं वो आपको टिक करा दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।